आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि earthing क्या होती है और earthing करना क्यों ज़रूरी होता है, और साथ ही आप भी जानेंगे कि earthing कितने प्रकार की होती है और कैसे की जाती है। सारी जानकारी आपको हम इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं, तो बने रहिए वीडियो के एंड हैं कि earthing क्या होती है। दोस्तों, किसी भी धातु वाली मशीन या अन्य उपकरण जैसे fridge, washing machine, water pump, cooler, distribution board आदि को एक वायर के माध्यम से ज़मीन से जुड़े अर्थ इलेक्ट्रोड के साथ जोड़ना, इसे ही हम earthing या ग्राउंडिंग कहते हैं। दोस्तों, जो हमारा earthing सिस्टम है इसे दो प्रणालियों में बांटा गया है। पहला है डायरेक्ट earthing सिस्टम, जिसे हम प्रत्यक्ष भूयोजन प्रणाली कहते हैं, और दूसरा है इनडायरेक्ट earthing सिस्टम, जिसे हम अप्रत्यक्ष भूयोजन प्रणाली कहते हैं। दोस्तों, जो हमारा डायरेक्ट earthing सिस्टम होता है जिसमें हम अर्थिंग इलेक्ट्रोड को सीधा ज़मीन से गाड़ देते हैं, यानी कि अर्थिंग इलेक्ट्रोड और अर्थ की जाने वाली उपकरण के बीच कोई और एलिमेंट जैसे कि रेजिस्टेंस, रिएक्टेंस, कॉइल या करंट ट्रांसफार्मर या पोटेंशियल ट्रांसफार्मर ना हो तो हम उसे डायरेक्ट earthing सिस्टम कहते हैं। इसका प्रयोग विद्युत उपकरणों के धारावाही भागों को अर्थ करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, अगर बात करें इनडायरेक्ट earthing सिस्टम की तो इसमें अर्थिंग इलेक्ट्रोड और अर्थ की जाने वाली उपकरण के बीच प्रतिरोधक, रिएक्टेंस, कॉइल या करंट या ट्रांसफार्मर या वोल्टेज ट्रांसफार्मर होता है, तो इस प्रकार के अर्थ को इनडायरेक्ट earthing सिस्टम कहते हैं। इसका प्रयोग दोस्तों पावर की सप्लाई जैसे जनरेटर, ट्रांसफार्मर आदि के न्यूट्रल पॉइंट को अर्थ करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, अगर हम बात करें इनडायरेक्ट earthing सिस्टम के लाभ की तो इनडायरेक्ट earthing सिस्टम मुख्यतः हमारी विद्युत के उपकरण को सुरक्षा देता है और करंट की अनबैलेंसिंग को बराबर रखने में मदद करता है। अगर बात करें डायरेक्ट earthing सिस्टम के लाभ की तो यह earthing सदैव ह्यूमन प्रोटेक्शन यानी हमारी सुरक्षा के लिए उपयोग की जाती है। तो दोस्तों, अब जानेंगे कि earthing कितने प्रकार की होती है और कैसे की जाती है। दोस्तों, जो earthing होती है कई प्रकार से की जाती है। यह निर्भर करता है कि आप कहां और किस काम के लिए या कितने लोड के लिए earthing करना चाहते हैं। जैसे मान लो कि हमारे घरों में ज़्यादा हैवी earthing की ज़रूरत नहीं पड़ती है, जबकि किसी फैक्ट्री या कंपनी में एक से ज़्यादा हैवी earthing की ज़रूरत पड़ती है। वहाँ पर एक या दो नहीं बल्कि कई जगहों पर earthing लेनी पड़ती है। दोस्तों, जो earthing हम उपयोग में लेते हैं वह मुख्यतः पांच प्रकार की होती हैं, जिनको हम ज़रूरत के हिसाब से करवाते हैं। पहले नंबर पर आती है स्ट्रिप और वायर earthing, दूसरे नंबर पर आती है pipe earthing, तीसरे नंबर पर आती है रॉड earthing और चौथे नंबर पर आती है plate earthing और पांचवें नंबर पर आती है कॉइल earthing. तो पहले बात करते हैं स्ट्रिप और वायर earthing की। तो दोस्तों, स्ट्रिप और वायर earthing को हम पहाड़ी जगहों पर करते हैं या जहां पर पथरीली ज़मीन होती है, और साथ ही इस earthing का उपयोग हम ट्रांसमिशन लाइन में भी करते हैं। दोस्तों, इसमें एक धातु की पत्ती होती है जिसे नीचे ज़मीन में गाड़ दिया जाता है तथा पत्ती से अर्थ वायर को जोड़ दिया जाता है। दूसरे नंबर पर आती है pipe earthing. दोस्तों, pipe earthing सबसे ज़्यादा उपयोग होने वाली earthing है। इस earthing के अंदर हम डेढ़ से दो इंची मोटी तथा लगभग दस फीट लंबी और नीचे से नुकीलनुमा पाइप को उपयोग में लेते हैं।
इस पाइप के नीचे हिस्से में लगभग एक मीटर तक थोड़ी थोड़ी दूर पर बारह बारह एम एम के होल होते हैं, जिससे डाले गए पानी को ज़मीन के चारों तरफ फैलने का रास्ता मिल जाता है। इस पाइप के ऊपरी हिस्से पर एक पत्ती को जोड़कर पाइप के चारों तरफ नमक तथा कोयले से पाइप को ढक दिया जाता है तथा पाइप के ऊपरी हिस्से पर लगी पत्ती को अर्थ वायर से जोड़ दिया जाता है। दोस्तों, तीसरे नंबर पर आती है रॉड earthing. रॉड earthing का उपयोग हम टेम्परेरी रूप से तथा रेतीली ज़मीनों पर करते हैं। टेम्परेरी रूप में हम धातु की रॉड को एक नमी वाले स्थान में गाड़ देते हैं तथा उससे अर्थ वायर को जोड़कर उपयोग में लिया जाता है। अगर बात करें रेतीली जगहों पर उपयोग की तो रेतीली ज़मीनों में मॉइस्चर काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए हम रेत वाली जगहों पर काफ़ी गहराई तक earthing करनी होती है और गहराई ज़्यादा होने के कारण हम इस earthing में रॉड का उपयोग करते हैं। यह रॉड लगभग बारह एम एम से बीस एम एम तक मोटी तथा लगभग छः फीट से बारह फीट लंबी धातु की पाइप को उपयोग में लिया जाता है। चौथे नंबर पर आती है plate earthing. plate earthing को सबसे अच्छी earthing माना जाता है। इस earthing का उपयोग हमारे घरों से लेकर पावर स्टेशन, सब स्टेशन, बड़ी कंपनियों तथा प्लांटों में किया जाता है। दोस्तों, plate earthing में हम कॉपर तथा जी आई प्लेट का उपयोग करते हैं, जिसका साइज छह सौ एम एम इंटू छह सौ एम एम से लेकर नौ सौ एम एम इंटू नौ सौ एम एम तक आता है। plate earthing में हम प्लेट को गड्ढा खोदकर लगभग दस से बारह फीट नीचे ज़मीन में डाल देते हैं और इस प्लेट में हम नट बोल्टिंग करके जी आई या कॉपर पत्ती या कॉपर वायर को ज़मीन की ऊपरी सतह तक लाकर छोड़ देते हैं। साथ ही प्लेट के ऊपरी हिस्से से एक पाइप को जोड़कर ज़मीन के ऊपरी सतह तक लाकर छोड़ दिया जाता है और फिर कोयले और नमक से प्लेट को चारों तरफ से ढककर बंद कर दिया जाता है तथा ज़मीन के ऊपरी हिस्से पर निकली पत्तियों अथवा वायर से अर्थ वायर को जोड़ दिया जाता है। पांचवें नंबर पर आती है काइल earthing. दोस्तों, काइल earthing का उपयोग काफ़ी कम देखने को मिलता है। इस earthing में जी आई वायर से बनी काइल का इस्तेमाल किया जाता है। इस earthing का इस्तेमाल ज़्यादातर रेलवे और इलेक्ट्रिक पोल में किया जाता है। तो दोस्तों, अब जानते हैं कि earthing करना क्यों ज़रूरी होता है। उदाहरण के लिए मान लो जैसे कोई मोटर है और उस मोटर की हमने earthing नहीं कर रखी है। अब अगर मोटर में कभी कोई इलेक्ट्रिक फॉल्ट होता है, जैसे मान लो कि हमारी मोटर की वाइंडिंग जल गई या हमारी सप्लाई केबल कटकर मोटर की बॉडी पर टच हो जाए, तो ऐसे में अगर हमने मोटर की earthing नहीं कर रखी है तो करंट हमारी मोटर की बॉडी पर बहने लगेगा और अगर इसी समय किसी ने इस मोटर को गलती से छू लिया तो उसे काफ़ी बड़ा बिजली का झटका लगेगा और मृत्यु भी हो सकती है। पर अगर हमने earthing कर रखी है तो मोटर की बॉडी का करंट हमारे अर्थ वायर से पास होकर ज़मीन के अंदर चला जाएगा, जिससे हमें करंट नहीं लगेगा। तो दोस्तों, कई लोगों के मन में यह सवाल भी आ रहा होगा कि आखिर earthing करने पर हमें करंट क्यों नहीं लगता है, तो आइए इसे भी हम समझ लेते हैं। तो दोस्तों, करंट बहने के कुछ नियम होते हैं, जिसमें एक नियम यह भी है कि जो करंट होता है वह बहने के लिए हमेशा कम रेजिस्टेंस के रास्ते को चुनता है। पर दोस्तों, जो हमारी बॉडी का रेजिस्टेंस होता है वह एक हज़ार ओम या उससे भी ज़्यादा होता है, परंतु हम जिस earthing को करते हैं उसका रेजिस्टेंस हम एक ओम से पाँच ओम के बीच रखते हैं, जिससे दोस्तों जब कभी भी कोई फॉल्ट होता है तो करंट हमारी बॉडी जिसका रेजिस्टेंस एक हज़ार ओम का है उससे न बहकर earthing के रास्ते बहने लगता है, क्योंकि earthing का जो रेजिस्टेंस है वह हमारे शरीर के रेजिस्टेंस से कई गुना कम है। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था कि करंट बहने के लिए हमेशा कम रेजिस्टेंस के रास्ते को चुनता है, तो इसीलिए earthing करने पर हमें करंट नहीं लगता है। दोस्तों, earthing के कई नियम भी होते हैं। अगर मान लीजिए आप कहीं earthing कर रहे हैं या अपने घर पे करवा रहे हैं तो आपको इन नियमों का पता होना चाहिए। अगर आप earthing घरों पर कर रहे हैं तो earthing करने के लिए स्थान का चयन हमेशा घरों के पीछे या ऐसी जगह करना चाहिए जहां पर बच्चों की पहुंच ना हो, और साथ ही earthing करने के लिए किसी टेक्नीशियन को ही बुलाना चाहिए। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर जानकारी पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।